तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी ये बढ़िया सा क्रिस्पी सा सूजी का झटपट नाश्ता। तो जब घर में कुछ नहीं हो बनाने को तो हम बनाएँगे सूजी का नाश्ता। तो ये बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी से बन जाता है। तो हमने यहाँ पर एक कटोरी में लिया है रवा, जिसको हम सूजी बोलते हैं, और एक कटोरी में लिया है दही। तो इन दोनों इन दोनों को हम उठा के एक बाउल के अंदर डाल देंगे। तो दोनों चीज़ों को हम बाउल में डाल देंगे और साथ में थोड़ा सा पानी ऐड करके इसकी इस तरीके की कंसिस्टेंसी रखेंगे। साथ में इसके अंदर हमने हाफ़ पिंच ऑफ़ नमक डाला है। यहाँ पर हमने इसके अंदर डाला है थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर। इसके बाद हमने इन इंग्रेडिएंट्स के अंदर अब हम ऐड करेंगे थोड़ी सी वेजिटेबल्स। हमने यहाँ पे ली है capcisum, टमाटर और हमने यहाँ पे लिया है अनियन। तो इन तीनों चीज़ों को इसके अंदर डाल देंगे और साथ में थोड़ा सा कोरिएंडर भी इसके अंदर हम डाल देंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर एक लिया है टोस्ट और टोस्ट को हम ऑयल ग्रीजिंग कर देंगे दोनों साइड से। अगर आप टोस्ट में पसंद नहीं करते तो आप इसके तवे पे भी बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पे टोस्ट में बनाया है क्योंकि टोस्ट में बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। हमने यहाँ पर बैटर को फिल करा और इसको एक साइड पे हमने ऑयल लगा दिया है और उसके बाद हम टोस्टर को हम उल्टा करके यहाँ पर इसको दूसरी साइड से भी इसको पकाएँगे। आप देख सकते हैं फ़र्स्ट साइड हमारी पक चुकी है तो अब हम सेकंड साइड को भी इसी तरीके से पकाएँगे। तो हमारे दोनों साइड्स पक के रेडी हो चुकी है, हमने इसको एक प्लेट पर सर्व करने के लिए निकाल दिया है और इसी तरीके से हमारे सभी सूजी के नाश्ते को हम रेडी कर लेंगे। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।